फ्लाइट ओप्रेशन के दौरान पाइलोट और कृू मेंबर्स को परफ्युम के इस्तमाल पर रूक लग सकती है DGCA ने यह हप्रस्ताव दिया है, क्या है इस के पीछे की अहम वज़य, क्या है पूरा मामला भारत में पाइलोट और फ्लाइट क्रू मेंबर्स के पर्फियूम के इस्तमाल पर रोक लग सकती है DGCA ने ये प्रस्ताव रखा है अगर इसे मंजूरी मिल जाती है तो उडान की दोरान प्लाइलिट और फ्लाइट क्रू मेंबर्स को पर्फियूम लगाने की अनुमती नहीं मिलेगी जो लोग ऐसा करते पाए जाएंगे उनके उपर DGCA कारवाई कर सकता है रिपूर्ट के अनुसार पर्फियूम के अलावा उन दवाओ और माउथ वाश के प्रोड़क्स पर भी रोक लगाई जाने का प्रस्ताव दिया गया है जिसमें आलकोहॉल मौजूद होता है इन प्रोड़क्स के कारण ब्रेट लाईसर पर टेस्ट पर असर दिख सकता है DGCA ने हाल ही में अपने मेडिकल टेस्ट के तरीके में बदलाव का प्रस्ताव रखा है DGCA ने अपने परस्ताओं में ये कहा कि अब crew members या pilot किसी भी दवा, perfume या dental products का इस्तमाल नहीं करेंगे, जिसमें अलकहॉल मौझूद है इसके साथ ही इस प्रस्ताव में ये भी कहा गया है कि अगर कोई क्रू मेंबर इस तरह की दवा लेता है तो इसे इससे पहले डॉक्टर की सला लेनी होगी पर्फ्यूम में थोड़ी मात्रा में आलकोहॉल मौजूद होता है भारत में एरलाइन्स पे पाइलेट और क्रू मेंबर्स के लिए शराप से जुड़े रूल्स बहुत सकत है